कि नमस्कार दोस्तो आपका यूट्यूब सुख्राइम में स्वाजत है गूप शक्राइब गूंध में बहुत दमांड है और आप इसको अपने गर में कोई किसी भी मंजल पर चला सकते हैं कोई आपको सर्डीकेड लेने की जोड़ी है और कोई भी चला सकता है कोई लेडी जो कोई बार नी की हो कोई इसके लिए कोई कर दोस्तों अगर आपने अभी तल चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और जड़ी से नीचे जाए सब्सक्राइब बटन दबाएं और साथ ही में बैल आइकन दबाएं ताकि जो हम आपके लिए इतनी मेनस करते हैं आपके लिए जो नएने बिजनेस आईडिया लेकर आएं आप को सबसे पेले पता चल सके जो आज अपके लिए लेके आएं उसका नाम है नोट बुक मेकर्शन दोस्तों आप इसको घ्यक्तर भी कह सकते हो और नोट भूक कोपी के लोग खाता हैं खाता भी कहल कहते हैं दोस्तों सबसे पहले तो वह सबसे मेन सब्सक्राइब मैं चाहिए सबसे पहले मैं उसकी जानकारी दूँगा फिर आपको आगे बताऊंगा मिशीन का प्रसेस क्या होता है कैसे चलती है और मैनुवर से लेकर दो सबसे पहले हम आते हैं पर जो यह नोड बुक बनी आप देख सकते हो आप गता चाहिए यह आता है मिश्चाए डबल नोड बुक में सिंगल में बनाओंगे आपकी पर्डक्शन कम रहती है डबल नोटबुक बनाते हो पड़क्शन आपकी सीजी बात है डबल हो जाती है ठीक है और साथ में इसमें आपको चाहिए कावेश जो होता है रूम पियर में ये रूल हुआ पेपर आपको मिल जाता है मार्किट में और जो बिनफ लेना है और रूल हुए में फिरम दो आपकी बंडल है जादा बर जाती है ठीक है अब उससे नेक्स वाला जो प्रेस्ट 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 तो आपको वीडियो में दिख रहाएं कि हाथ से लेबर फोल्ड स्टाव और मारकाफ और मॉडल है अलग से और यूज है उसमें आपको वह भी आपको साथ में से क्लिए फोर नोर्मल यह कावर को ताइटल को रखना है अपने आप होल्ड करकर रोगंने इसके की तो लिए सकता है बाकी यह नोटबुक की क्वाल्टि और बढ़ जाती और सबस्से बड़ा यह काम है और इसके नेक्स वाला जो परसाइस आता है उसका नाम है स्टिचिंग जो पिन लगाते हैं स्टिचिंग कहते हैं उसको खेंक है कि मारे पाद दो तीन मोटर नहीं लगाता है पैर से आपको दबाना वलता है वीडियो में देश सकते हो व्यांकि आपको कागज को आगे-ागे करना है पैर से दबाना है कागज को और जो उससे नेक्स वाली मिशीन आती है मोटराइज स्टीटिंग मशीन जिसको विकर भी कहते हैं हम उसमें कि आपका स्विच पैर पर लगा पैर स्विच से दबाना है और वह नोट बुक को आगे-ागे करते जाना है उसने जिसनी पिन आपने लगानी है वो लगती जाएंगी स्विच जिसने दबाओगे ठीक है और उससे राखे और भी अटोमेटिक यह वको आपको लाख मैं बतांगा जो मारे होटोमेटिक फुली ऑ्टोमेटिक जैसे कहते हैं मेशीन है कि इसके बारे में योटोमेटिक कैसे बनकि है और आप कैसे काम कर सकते हो पूरी जानकारी की बिलेगी और जो स्केर्चिंग में जो आपका रोल लगता है वो रोल भी मातर ही परवाइड हो जाएगा हैसा रोहिए में आपको आपको सीधा मंचीन मेंxus करना है स्केर्चिंग भी हो जाती है है दोस्तों आपका dao p मॉड़िया इसमें है जो पहला इक तो आता है जो नोर्मल आता है अगर किसी के बज़र क्वें पर्चेंग है मैंनुममाडल ले सकता आपको करने है साथ में उसके वह आता है automatically automatically fully hydraulic as a recurring machine वह आपको वीडियो में दिखाए हम की उसमें की आपको automatic add squaring भी हो जाएगा साथ में प्रेट भी कर देगा उसमें यह फिम्स अपर भी लगे अगर प्रेस कर दोगे तो यह ऐसे बन जाएगी पूरी और साथ में जो राउंड होती है स्केर हो जाती है वीडियो में आपको अभी भी दिखरी होएगी कि यह पूरी हो गई और इससे अब जो नेक्स वाला को सैस है उसको हम कहते हैं कटिंग जो एक है डबल कोपी अब जो ह जो दो तिन तरह के अब अबारे मारे में उस में क्याय में इसने मोड़ लगी होती है वह ब्समया आपको जभी जो ऊपर से बाव अनी है तो पीछे वाला जो गुनिया भी होता है उसको भी हासे गुमाकर आगे पीसे करना परता है और जो कटिंग बेड में नीचे आना है वो चलता मोटर से है लेकिन आपको यहां पर राइट आगे वाल लीवर को पीचना पढ़ता है पिर आपका कटिंग नीचे को आता है लेकिन उसमें कि आपके स्किन सेंसर नहीं लगे होते अगर उसे उपर वाला मोड़ जाई है आपको जिसका नाम है सेमी ओटमेटिक पेपर कटिंग मुचीन दोस्तों उसकी भी हम आपको वीडियो दिखागे से इस सब्सक्राइब पर द सब्सक्राइब चलती है और उसमें कि अगर हमारे तो हाथ रैसे आप देखेंगे और उससे और ऊपर मोडल जो आता है फुली ऑटोमेटिक और फुली हडोलिक पेपर कटिंग मुचीन इसमें कि आपका वीडियो दिखा रहे है उसमें आपका जो नोट बूक का यह साइज बरोगे आपका तो वह एक वान टाइम आपको कटिंग हो जाता है सारा और यह वह भी सारा स्विचिज यह उसमें भी स्कें सेंसर लगे हो हैं अब देख सकते हो वान टाइम नोट बूक डैडी हो जाती है जो सेमी ओटमेटिक और मैनूल में है पेले एक साइड काड़ कर सभी की रखनी बरती है बाद में दूसरी साइड काड़ के हैं ओटमेटिक में यह नहीं है ओन टाइम आपकी नोट बूक रैडी होकर बाद में इसकी परड़क्शन भी दोनों मोडल से डबल है ठीक है तो अ दोस्तों आपको इसमें इस सरफ यह जैसे काड़ टाइटल देख सकते हो हमें सिर्फ इसको ऐसे नॉर्मल रखना है सीधा और नहीं करना पुछ नहीं करना एक आदमी की जूएत है बस वो तीनों का काम एक ही आदमी कर सकता है तीनों आदमी का फोल्डिंग भी करनी है वो स्टिकिंग के लिए भी अलग आदमी नहीं चाहिए सिर्फ एक ही आदमी में यहां पर रख देना है वीडियो में आप देख सकते हो टाइटल कावे रखा है अपने पिन करकर फोल्ड भी हो रहा है सासी में और करकर अपने नोडबुक को बार रखी जा रहा है सिर्फ उसके यह कि इससे आपकी प्रड़क्शन भी है जो दो चार सो कोपी पांट सो कोपी या एक गंटे इंक्रीज हो जाती है और इसमें है कि स्पीड वैरियेबल भी हो जाती है यह जो मैंने पांट-शे सो का है फ्लो स्प के रखे जाता है यह कि यह पंदना सो कोपी पर गंटा बढ़ जाती है ज्यूसरे मोड़में जैसे नोडबुक नूसो सिनो फения में बने मैनुँचर सबस्क्राइबल कि आपकी निछा कर सकते travelled और उसकी कम सब्सक्राइब कर सकते हो यह कोई इसमें आपको मेकैनिकली काम जादा नहीं है बाकि जो भी महारा सब कुछ होएगा आप जब मेशीन हमारी पर्चेस करोगे जो यह नोटबुक की आपको पूरा बताकर आएगा महारा इंजिनियर इंस्टोल करकर ट्रेनिंग देकर आएगा म आपको सिखाकर आएगा पूरा कैसे नोटबुक बनती है पूरा आपको ट्रेनिंग देकर आएगा दोस्तों आपको मैंने बता अब तो बता दिया 3-1 का जो परसेस है एस करीम तरका उसके बार में जो कटिंग है जो आपको पेले वीडियो में बताया वही सेम परसेस है सब्सक्राइब करेंगे आपको पूरा आपके साथ बाद करके बाद करकर पूरा जाएंगे आपको कैसे क्या करना है अब हमें जब मज़ी कोल करकर और अगर को ना उठाया जाए तो अब वच्ट सब्सक्राइब करकर सोर सकते हम आपका जब फ्री होकर आपको उसी वक्त आपको रिपलाई देंगे मिशीन के बारे में सबी कुछ बताएंगे दोस्तों इस अब इस तक बिजन जो मोडल है सबसे बैस मोडल है जो जिसके पास बजट है जागा बजट है जो जागा इन्वेस्मेंट कर सकता है बाकी भी मोडल बड़ी है लेकिन इसमें की प्रटक्शन आपकी तीन से चार या और कोपी आपकी अगर्टे में राम से निगल जाएगी इसमें इस सरफ प्रसक्ष यह है कि आपको कावेज और टाइटल यह रखना है आपको वीडियो भी दिखा रहे हैंगे साथ में आप देख सकते हो यह सिरफ कावेज और टाइटल आपको पर सैक्ट करना है कितनी पर जानी है स्पीड कितनी रखनी है पूरा आपको साइज क्या है वो सब कुछ उस पर टैसलीन पर बर सकते हो आपका पूरा असान काम है यह इसमें की कावे हो रहा है आपको दिख रहा है वीडियो में पूरी कोपी त्यार होकर बाह निकल जाती है और हमारे पास अलग मेशीन भी आती है जिसका नाम है श्रिंक पैक्निंग मेशीन जो आपने पूरी नोट्बुक त्यार कर ली यह ऐसे जैसे यह आपकी नोट्बुक देख सकते हो यह आपकी नोट्बुक ऐसी रैडी हो गई है अब आपका परसाइस आता है कि जब आपने वोलसेलर हो जारा को सेल करना है सब कुछ करना है आपको पैकिंग भी करना पड़ता है उसके लिए आप मारे पास है श्रिंक पैकिंग मिशीन दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हो उसमें कि आप गथी जैसे सातर कोपी का बंडल लेकर आप उसको टैक कर सकते हैं उसके आपका जंग नहीं लगता दस नहीं पड़ती कोपी क्वाल्टी मेंटेन रहती है बाहर में बाहर पड़ी रहे है वैसे होता कुछ नहीं है यह चिलनल लगने का डर रहता है दस्त पड आपको कहां से मिलेगा यह कि आपको हर जगह से मिल जाता है है इसकी कोई जिक्कत नहीं आती यह कि आपको अरां से मिल जाता है चाहे आप सिंगल लाइन लो तू लाइन फोर लाइन मैफ वाला इंग्लीश वाला कोई भी आप जो आपको चाहिए आपको सभी मिल जाता है ज अपना ब्रेंडिंग जो करवाना है अड्रैस जो प्राइज लगवानी है जो डजाइन है सब कुछ लिखवासक पे अंदर जैसे इंडेक्स प्रिंट हुआ मिल जाता है यह कि आपको असानी से मिल जाएगा उचाथ में यह लगता है स्टिचिंग में जो रोल लगता है वायर जो इसमें की 25-30% प्रोफित है जो जैसे कि आपको पूरी 30-30 में बिखती है वह आपको गर में पूरा कोस्ट करेंगी 10 हार्वी 10-11 पे भी थारा खर्चा डालकर बिजली का लेबर का पूरा आपका जो रोम टीजल का सारा खर्चा जालकर दालकर प्रचा जाती है अगर बेचो के वह उनीच बीस की भी जाएगी अगर आप स्कूल को वह जो कौपी होते हैं वह 45 में देते हैं उनको आपकी 25 की भी बेह सकते हैं वह स्कूल में यह कि प्रोफित में अराम से बढ़िया निकल जाता है वह साफ शुत्रा गाम है इसको घर पर किसी भी मंजल पर लगा लिए कोई वाइबरेशन नहीं है आपको पूरा मशीन बेस्ट क्वालिटी मिलेगा साथ में यह कि आपने जो देख रहे हो यहां हमारा चैक्टी विजिट करकर भी हम आप आप हमारी मशीन दे सकते हो आप आप जो मैंने यह समझाया आप यहां पर सिख रहा हैगा आप हमारे वर्चाप को नंबर पर कॉल करकर या वर्चाप पर मैसी करकर भी देख सकते हो अगर नहीं भी आना वीडियो कोल हमें करो हम आपको मिशीन दिखा देंगे अप पूरा बेजिज़त अपना तसली कर सकते हो आपको कोई जो क्लियर करना हो हमारे मै सब कुछ बताया जाएगा आपको कैसे क्या करना है कहां पर करना है पूरी आपको डिटेश दी जाएगी और दोस्तों वैसे दो हमने आज आज आपको नोटबुक का बताया नेक्स्क वीडियो में आपके लिए और भी इंट्रेसिंग जो बिजनर से लेकर आएंगे अगर आपने आपे अपर आपके लिए इंट्रेसिएट करें कि अब्र इंडिया में और बिजनर लोग इंट्रेस्टी रह करने के लिए तो हम और भी जो मार्कित में बिजनर चलें आपके लिए लेकर आएंगे आपको सब हमारे चानल को पहली बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सुचना आपको प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहींने बिजनेस आइडियेस पूंचे सबसे पहले आपके पर